तो दोस्तो नमस्कार और स्वागत है आप सबका हमारे इस यूटीव चैनल में दोस्तो मैं हूँ एक सराजवीर आपका अनक एडमी और यूटीव एजिकेटर दोस्तो मैं आपको बता दू कि आपके NTA, UGC, NET की एक्जाम डेट आज़ दिए दोस्तो एक चीज मैं आपको बता दू कि इस बार जो आपका एक्जाम होने वाला है वो एक्जाम काफी लंबा चलने वाला है और अगर आप इंगलिस सब्जिक्ट के स्टूडिंट है तो मैं आपको बता दू कि पहली बार इंगलिस का एक्जाम है वो दो सिट में होने वाला है मौनिंग सिट और इवनिंग सिट चलिए दोस्तो मैं आपको वन बाई वन बताता हूँ सबसे पहले आपको देखिए दोस्तो ये आप देख रहे है NTA की ओफिसियल वेब साइट और इस ओफिसियल वेब साइट का ये जो नोटिफिकेशन पाथ ही इसको मैं आपकाईग को ओपिन करवा जैसे ही मैंने ओपिन किया सो दोस्तो देखिए यहां पर एडमिट कार्ड के लिए और एक्जाम डेट के लिए आपको इन्फोमेशन दी गई है नोटिफिकेशन दिया गया है एडमिट कार्ड में आपको बता दू दोस्तो कि आपके सिर्फ दो ही दिनों के अभी आए है हाँ जल्दी ही उसके लिए आपको सुचना मिल जाएगी दोस्तो डेट क्या है तो इस डेट को मैं दिखा दू आपको हाँ एचीज और समझेए आपका जो एक्जाम है वो 24 सेटेंबर से स्टार्ट हो करती है फाइब नवंबर तक चलने वाला है दोस्तो आपका एक्जाम बहुत लंबा चलने वाला है देखे अक्टूबर पूरा एक्जाम होगा नवंबर में 5 दिनों तक और इधर अगर आप देखे सो सेटेंबर में च्छा दिनों तक के स्टूबर तक चलने वाला है लॉज़ी सी नेट की हिस्टूरी में और पहला एक्जाम मुझे लग रहा है काफी दिनों तक चलेगा क्योंकि आज तक नेट का एक्जाम 5-6 दिनों में हो जाया करता था इंग्लिज के लिए तो कभी दो सिप्ट हुई है नाओ स्टूडंस यू कैन सी कि यह सबजेक्ट वाइड जो डेट भी हुई है कि किस डेट को किस सबजेक्ट का होगा इसे आप डिस्क्रिप्शन बॉक् वेबसाइट भी विजिट करके देखिए जो डिफरेंट सब्जेक्ट है सो सबसे पहले इनके एक्जाम होने वाले हैं जिनमें कम क्यांडी डेट है बात समझेए कि देखिए जैसे अडल्ट एडुकेशन चाइनीज जोगरी जर्मन गुजराती से डिफरेंट जो सब्जेक ये काफी सारे एक्जाम साथ के होने वाले हैं आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं स्क्रीन शॉट ले लीजिए गर मैं थोड़ा सा भी फास्ट चलता है इसके बाद दोस्तों आती है बारी हमारे सब्जेक्ट अपने सब्जेक्ट की इंग्लिस की इंग्लिस का जो एक एक्टूबर, वन एक्टूबर और धो शेच्ट, मॉनिंग और इवनिंग शेच्ट, पहली बार दोस्तों झोए एक्टूबर होगा वो 9-12 होगा, पहला पहली शिफ्ट वाला और और दूसरा है वो 9- 6 होगा, यानि कि Morning और उवनिंग इवनिंग शेच्टूबर फोड़ा अब दोस्तों बात आती है कि जो other subject है, so please आप देख लिए इसे students अगर आप देख रहे हैं, other subject के examination की date ये है सारी, और आप देख ले और देखने के बाद अगर आप चाहें, तो screenshot भी कर सकते हैं, दोस्तों मैं एक और आपको चीज बहुत अच्छी बता दू कि देखिए, अग क्या students मैं आपको बता दू, देखिए, अगर आप seriously preparation करना चाहते हैं, तो अगर English के students है, तो daily आप मुझे 2PM पर join कर लीजे, daily 2PM और कहां पर? Unacademy The Learning Application पर, करना क्या है? तो download कर लीजे Unacademy The Learning Application और daily join कर लीजे, right? Free or special class और complete championship test series जिसमें 100 questions आई आपकी लीजे, और एक test series तो हो चुगे, बहुत सारे students ने participate किया था, जब आप participate करेंगे, आपकी ranking बनेगी और मज़ा आएगा, कि आप कितने पानी में है, आपको पदा चलेगा कि आपकी probation का label क्या है? See students, एक चीज मैं आपको और बता दू, बहुत बढ़िया, दिखिए अगर आप paper 1 भी revise करना चाहते हैं, so revise India series हमारी चल दिया Unacademy के platform पर, आईए उसमें learn कीजे, और other subject दोस्तों, other subject, different other subjects के लिए भी, बहुत सारी Practition Unacademy पर चलने हैं, so अगर आप other subject के, जैसे commerce, history, hindi, so अगर इन subject के हैं, so उनके लिए भी Unacademy के platform पर free classes चल रही हैं, इसमें, आप join कीजे, Unacademy लेर्णिंग application इंस्टॉल करके, और ज्यादा information चाहिए, so please आप paragraph पर मेरा literature numbers, मेरा एक handle है, उसको search के लिए, वहाँ पर एक ही चीज करने हैं, आप championship test series सर्च कर लीजेगा, पहले install कीजे, email id डाल कर के register कीजे, और championship test series में अपने आपको enroll कर लीजे, और अगर आप मतलब daily की जो revise India series बाली classes है, so उसमें आपको daily हमारी profile visit करना है, हमारी class देख लेना है, उसमें enroll कर लेना है, अपने आप notification आजाएग और ये लो रही आपकी देट, so thank you so much, stay tuned with me and okay bye, take care students, जल्दी मिलेंगे, तब तक के लिए, नमस्कार.